हलो एंड वेलकम फेंड स्वागत आप सभी का यूट्यूब चैनल मास्टर सिन एथिकल हकिंग में दोस्तो आज का जो हमारा वीडियो है वो रिलेटेड है जी एनेस 3 से ही लास्ट टाइम मैंने आपको बताया जी एनेस 3 को इंस्टॉल कैसे करते हैं आज मैं आगे बताऊंगा कि अगर उन्हें करना हो अभी तो हमने सिर्फ यह जाना था कि डिवाइस को कैसे एड किया जाता है लेकिन आज हम यह जानेंगे कि उन डिवाइस को पूरी तरह से अटेच कैसे हम करेंगे आई-पी अड्रस वगेरा कैसे प्रोवाइड करेंगे और कैसे हम चैक करेंगे कि वह वर्किंग में है या नहीं है तो यह सारी चीजे आज हम प्राक्टिकल ही जानेंगे और होप सो यह आपको पसंद आएगा तो फैंड्स चलिए शुरू करते हैं आज कि इस प्राक्टिकल सेशन के साथ लेकिन जिन लोग ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब बटन को दबाएं ताकि आपको एथिकल हैकिंग से जोड़ी लेटेस्ट इंफॉर्मिशन मिलती रहें तो फैंड्स लास्ट ताइम आप जान चुके हैं कई चीजी जो लोग ये वीडियो फर्स्ट ताइम देख रहे हैं वो लास्ट के दोनों वीडियो देखें ताकि आप जेनस्तिरी के बारे में अच्छी तरह समझ सकें और नेक्स जो वीडियो है जो की सेटलाइट से जोड आज हम जानेंगे कि जो ये राउटर से हैंने कंफिगर कैसे किया जाए और आईप अड्रस वगरा कैसे दिया जाएगा तो फैंड्स यहां पर आरवन जो राउटर है यह आपको दिखाई दे रहा है कि यह आरवन राउटर है आपको राइट किलिक करके जाना पड़ेगा इसको कॉंसोल में कॉंसोल में इसके बारे में इन्फोर्मिशन सा आप ले सकते हैं तो आप यहां देख सकते हैं कि कॉंसोल में इससे रिलेटर जो इन्फोर्मिशन से वह आपको मिल जाएंगी फैंड्स उन सब के लावा कियाने की कॉंसोल में आपको पता चलता है कौन सा राउटर है और दूसरी जो information है series क्या है और RAM वगरा उन सब के बारे में आपको information मिल जाती है आप यहां देख सकते है 3640 series का हम router यूज कर रहे हैं तो friends अगर आपको जानना इसका version कौन सा है तो आपको command देनी है so version and you will see the version of that router यानि कि उस router का जो version है उसके बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी इन सब के इलावा अगर आप जानना चाहते हैं कि router को IP address कैसे दिया जाए तो friends IP address देने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा आपको पता होना चाहिए उसकी ports के बारे में तो अभी यहां पे ports नहीं दिखा रहा है कि जो cable हमारी connected है उनका port number क्या है तो friends वह देखने के लिए आपको यहां click करना होगा so hide interface labels जैसे ही आप इस पे click करेंगे तो port के जो numbers है वह आपको दिख जाएंगे जैसे कि आप यहां पे देख सकते हैं यह हमारा F0, F0-0 है यहां पे connection हुआ F1-0 से है और यह हमारा E0 इनके port numbers हैं जिनसे आप पता लगा सकते हैं कि इनमें जो connectivity है वह किस तरह से हुई है तो F0 वाला port है हमारा और यहां भी F0 वाला यह F1 वाला port है जो Swiss से जोड़ा हुआ है यह E0 जो PC से जोड़ा हुआ है उसके बाद इंटरफेस आपको करना है जो कि port के हिसाब से ही होगा तो मैं आपको बता देता हूँ यहां हमारा port number F1-0 है तो मैंने लेखा interface F1-0 और enter हम कर देंगे तो friends अभी हमने यहां से interface कर लिया है interface करने के बाद अब बात आती है IP address की तो आपको यहां पर लिखना होगा IP address यानि कि आपको पूरा लिखना ही होगा IP address IP address लिखने के बाद जो भी IP address आप इसे देना चाहते है मैंने इसे दे दिया है 10.10.10.10 तो 10.10.10 मैंने इसका जो IP address है वो अपलाई कर दिया है उसके बाद इसकी जो subnet mask है वो आपको अपलाई करना है और इसके बाद हमें इसकी दोनो जो प्रॉपेटीज है वो अपलाई कर चुके है अब यहां पर एक और question आता है no shutdown हम यहां पर कर चुके हैं उसके बाद आपको देना है computer को IP address तो यह तो हमारा यहां तक का काम final हो ही चुका है अब हम बात करते हैं computer को IP address देने के बारे में तो friends computer जो है इस पर आपको right click करना है same वही procedure है console में जाना है जैसे ही आप console में जाएंगे पहले से start करना है वह हम भूल गए थी तो अभी यह started है आप देख सकते हैं VPC जो की शुरू हो चुका है अब इसका जो signal है वह green हो गया that means यह अभी शुरू है तो आपको जाना है console और जैसे ही आप console में जाएंगे आप देख सकते हैं PC1 के बारे में आपको information दे रहा है तो friends PC1 से related इसमें command किस तरह से apply करते अगर यह जाना है तो same का Linux की तरह और दूसरी operating systems की तरह ही आपको इसमें question mark देना है कि जितनी भी commands है उने use करने का जो तरीका है वह आपको यहां पर दिखा देगा and after then friends अब आप IP address देना चाहते हैं किस तरह से IP apply करते हैं तो उसके लिए भी आप IP लिखके question mark दे देजिए वह apply करने का तरीका आपको बता देगा आप यहां पर देख सकते हैं IP address apply करने का तरीका इसने दिखाया हुआ है तो friends चलिए IP address apply कर देते हैं PC को तो यहां मैंने लिख दिया है IP और जो भी IP address आप देना चाहते हैं सेम वही हमें देना है 10.10.10.11 तो मैंने इसका जो number है वह 11 कर दिया है यहां पर और क्यूंकि 8 ports है तो slash 8 मैंने यहां पर कर दिया है उसके बाद जो हमारा main है router का जो IP है वह हमें देना है और उसके बाद हम कर देते हैं enter तो आप देख सकत है PC1 को जो IP address है वह हम यहां पर दे चुके हैं उसका PC1 का IP address है हमारा 10.10.10.11 तो यह हमारा PC1 का IP address है अगर आप ping करना चाहें router को तो ping भी करके देख सकते हैं मैंने यहां पर command दी ping और उसके बाद मैंने apply किया जो भी हमारा router का IP address है वह और enter हम कर देते हैं उसके बाद आप इसमें जो pinging है ICMP जो packets है sequence है सारी चीज एकदम sequence ली चल रही है working में और ping भी यह हो रहा है तो इस तरहा से हम router को PC's को IP address वगएरा दे पाते हैं तो यह आप यहां तक समझ गए होगा इसके लाबा मैं इसकी कुछ basic tools के बारे मैं आपको बता देता हूँ अगर आप define करना चा देता है तो अगरend अगर आपको डिफाइन करना है कूछ itselfic Pad ने में कुछ अप। इसके लिए रेंगे लाब है जो आपको बताया होगा ज्डिया एरिया कितना है सरके लिए में दिया हुआ है किसी चीज की सख च्राइब चाहें तो इससे डिलीट भी कर सकते हैं वह स्कूल इक बंथि एक बंधिसे Allah क эфф करता है इसाब है और शारS इन सब का इस्तिमाल आप कर सकते हैं यहां से पीसीज ले सकते हैं यह आपको स्विचेज को ब्राउज करने के लिए हैं कि जितने भी स्विचेज हैं इस इनके बारे में जानकारी आपको देता है तो फेंड्स यह था हमारा आज का फाइनल वीडियो अगर इससे रिलेटिड आपके माइन में कोई भी कोशिंस हो तो आप हमें कमेंट कीजिए और नाक्स वीडियो को देखना ना भूलिए नासा से रिलेटिड इंफॉर्मिशन जिसमें आपको मिलने वाली है तो होप सो आप उसे मिस नहीं करेंगे तब तक के लिए फेंड्स देखते रही योट्यू गड़ आपके लुए झाली होग विंग योगई टार शे बच्यूशन जिसमें आपके लिए सब्च्मिशन जिसमेड़ नासा देखते हो आपके लिए। आपके लिए जग्यू को आपके लिए अफ। आपके लिए बवांट इंवार है इंग